राज़ानी दिली में अक्सर LG और केज़िवाल सरकार के भी इस तक्रार होती नजर आती है अब ये विवाद और बढ़ने वाल है और इसकी वज़ा वो नोटिस है जो राज़िस सरकार को मिला है जिहां अब राज़िपाल के आदेश के बाद मुख्यमंतरी अर्विन केज़िवाल को 164 करोड़ का रिकवरी नोटिस भेजा गया है तो क्यों सीम को मिला है नोटिस और क्या है पुरा मामला देखते हैं इस रिपोर्ट में दिले की केज़िवाल सरकार के देन इस वक्त अच्छे नहीं चल रहे हैं कभी शराब घोटाले को लेकर सरकार के मंतरी जेल जाते हैं तो कभी विग्यापन मामले को लेकर नोटिस थमाया जाता है उपरा जिपाल के आदेश के बाद मुक्यमंतरी अर्विन केज़िवाल को 164 करोड रुपए का रिकवरी नोटिस भेजा गया है नोटिस में कहा गया है कि आम आदमी पार्टी दस दिन के अंदर पूरी राशी का भुक्तान करे दवा किया जारे कि अगर आप सयोजक अर्विन केज़िवाल तैस समय में राशी का भुक्तान करने में नाकाम रहते हैं तो LG के पिछले आदेश के अनुसार कानूनी कारवाई की जाएगी इसके तहट पार्टी की संपतियां भी कुर्क की जा सकती है आरोपे की सरकारी खजाने से 2016 सत्रह में सरकारी विग्यापनों के नाम पर राजनायतिक विग्यापन दिये गए इसे लेकर LGV के सकसेना ने मुख्य सचिव को सरकारी विग्यापनों की आड़ में प्रकाशित राजनायतिक विग्यापनों के लिए आप से 97 करोड वसुलने का निर्देश दिया था लेकिन उसका भुकतान नहीं किया गया इस पर जुर्माने के तौर पर 64 करोड 31 लाक रुपे का ब्याज लगाया गया जसके बाद कुल रकम 163 करोड 62 लाक रुपे होती है अब सीम के जिवाल को इस राशी का भुकतान करने का निर्देश दिया गया है वो इन नोटिस को लेकर आप भड़क उठी है आम आदमी पार्टी ने आरूप लगाया कि LG सकसेना ने BJP के इशारे पर ये आदेश दिया है क्योंकि इस तरह का आदेश देना उसके अधिकार शेत्र में नहीं है उपमुक्य मंतरी मनीश सोधिया ने आरूप लगाया कि BJP आम आदमी पार्टी की सरकार को दबाने के लिए दिल्ली के अधिकारियों पर असमवेधानिक नियंतरन बनाए रखना चाहती है अब भले ही आप इस मामले में सफाई दे रही है लेकिन देखना होगा क्या वो नोटिस पर भुक्तान करती है या नहीं डेबिलाइफ की रिपोर्ट